गुजरात प्रदेश के मेरे प्यारे भाई और बहनों, भारत के माननिय प्रधान मंत्री जी ने राष्ट के नाम अपने सम्बोधन में हम सब को आगा किया है कि कोरोना वायरिस जो एक महमारी के रूप में आज हमारे बीच में आया है इसका हमने मजबूती के साथ में मुकाबला करना है माननिय प्रधान मंत्री जी ने हम लोगों से कुछ समय मांगते वे कहा है कि आने वाली 22 तारिक को हम सब लोग जनता कर्फ्यू का पालन करें मैं प्रदेश के सभी भाई बेहनों, भुजुर्गों, बच्चों सब से आग्रह करूंगा कि माननिय प्रधान मंत्री जी के इस आग्रह का हम मजबूती के साथ पालन करें और इस करोना वायरिस को हराने का काम करें यदि 22 तारिक को हम घरों से नहीं निकलेंगे, जनता कर्फ्यू अपने स्विम के भलाई के लिए लगाएगी तो मैं समझता हूँ, ये चैन तूटेगी और हम करोना का हराने में सफल होंगे गुजरात के भाई और बहन बहुत अनुशाशित हैं, मर्यादित हैं, धार्मिक हैं, सब से मिरा अग्रह रहेगा के हम आने वाली 22 तारी को सभी अपने अपने घरों में रहेंगे, बाहर नहीं निकलेंगे ताकि जनता कर्फ्यू का विधिवत पालन हो सके और हम इस चैन को तोड़कर इस रोग से मुक्ती का रास्ता ढूंडेंगे धन्यवाद झाल झाल